गई जासके इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बिहार इस्टेट में जो मिनिमम मार्क्स रिकॉर्ड होगा तू 2021 के नीट के एक्जामिनेशन में काउंसिलिंग में स्टेट कोटा प्लस और इंडिया कोटा दोनों की कैटेगरी में जितनी भी कैटेगरीज हैं जन्रल ओबीसी, SC, ST, P, W, D, बिहार की जो स्पेशल कैटेगरीज हैं इन सबके बारे में इडिस्कॉर्षण करेंगे, बताएंगे आपको मिनिममम मार्क्स रिकॉर्ण एंड इस पेर रहेंट पर देगर और कौन सा कॉलेज मिलेगा तो जया attract कॉलच ब्रच मिलेंगे लास्ट काट ओफ किस कॉलेज पद खळग ठेख किसी categories के लिए general के लिए किस rank पर और जो दूसरी categories है OBC, SC, STP, WD, EBC इनके लिए कौन सा college last admitted student के लिए था और कितने marks वहाँ पर required थे 2020 में उसके बारे भी बताएंगे complete detail 2020 के लिए भी आप लोगों के analysis करके बताएंगे medical wing के expert के दोरा कि total minimum कितना marks आपको लाना ही पड़ेगा ताकि आपका admission बिहार के किसी न किसी एक medical college में हो सके आप बने रहे हैं medical wing के साथ channel पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हैं अभी तक आपने subscribe नहीं किया channel को, channel को subscribe यूरू कर दीजिए ताकि future के जो updates है, नहीं 2021 को लेके वो आपको non-stop मिलते रहे हैं So students, starting with the video, ये detail है 2020 के जो second round की counseling होई थी All India Kota की, उसके बाद जो allotment हुआ था different colleges में उसके जो PDF है वो MCC की website पर available है वहाँ से data को जब medical wing के team ने shortlist किया तो उसके बाद जो last allotment था किसी categories के लिए General, OBC, SC, ST, PWD में जितने भी categories का admission हुआ था बिहार में, second round के counseling के बाद उसमें जितने भी categories का admission हुआ था उनके जो last rank थी, वो यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं ये All India ranking है, और इस rank पर जो admission हुआ था उन colleges में, उन colleges का नाम यहाँ पर mention है Allotted Institute, मतलब इस last rank पर All India को टके थूँ बिहार में, जिस college में admission हुआ था, उस college का नाम उसके बाद course का नाम, Allotted category और यहाँ पर है candidate की category और यह है Neat Marks, इस rank पर जब इस rank को state की merit list से match किया गया तो उसके बाद ये rank आया सामने और इस rank को जब state merit list से match किया गया तो ये mark सामने आये, Neat Marks, क्योंकि जो PDF है MCC की website पर उसमें आपको rank तो पता चल सकता है लेकिन उसमें भी आपको shortlist करने में बहुत problem होगी अगर आप यह जाना चाहेंगे कि last allotment किसी category wise में किस rank पर हुआ था, proof के लिए आप उस document को देख सकते है PDF format में है, खैर बात कर रहे हैं इस rank पर जो last marks required था वो यहाँ पर mention है correct, government medical college बेतिया बिहार में है और इस college में EWS, OBC, General, SC, ST और OBC, PWD का यानि ये जो था, ये college last preferred college था NEET के experience के दोरा, बाकी के जितने भी rank holders थे अच्छे rank holders थे, जिनके marks इस से अच्छे थे उन लोगों ने अगर prefer किया था बिहार के colleges को तो उनको बाकी की colleges मिले थे, लेकिन last जो allotment हो था वो बेतिया में हो था, इन सारी categories के लिए EWS, General के लिए जो marks required था, वो 617, OBC के लिए भी सेम 617 और General के लिए भी सेम 617 marks required थे SC के लिए 520, ST के लिए 500 और OBC, PWD के लिए required था 384 marks, और इनके जो rank थे, ये respective rank है, यहाँ पर mention है General PWD, STPWD और SCPWD के जो candidate थे, इनके marks थे, 348, 330 and 163 respectively और इनका जो admission हुआ था, General PWD का last admission इंद्रा गाधी, Institute of Medical Science पतना में, STPWD का मुझफफरपूर में और SCPWD का भी, Shri Krishna Medical College मुझफफरपूर में हुआ था, last allotted college Second round की counseling के बाद, All India quota के दूरू, करेक्ट अगर आप 2021 में need देना चाहते हैं, आप बिहार के किसी ना किसी एक medical college में admission चाहते हैं, लेकिन आप बिहार state से belong नहीं करते हैं आप किसी बाहर state के हैं, और अगर आप बिहार में आपका admission होता है guys, then आपका admission most probably इस college में होगा, government medical college बेतिया में, अगर आप इन category से belong करते हैं तो, और इसके लिए जो rank required होगा, वो यहाँ पर mention है, rank में changes नहीं आने वाला है, 2021 के examination में, टॉपर्स के marks अगर 720 इस बार फिर से आएंगे, then marks भी almost same रहेगा, एक दो number के difference आ सकता है, right, लेकिन अगर toppers के marks 720 नहीं आते हो, उस case में, यह marks down जाएगा, right, rank में बहुत ज़्यादा changes नहीं आएगा, क्योंकि 2020 में, aims, zikmar, merge हुआ, college और अरड़ी add हो चुके हैं, जो नए college खुलेंगे, उनको नए student prefer नहीं करेंगे, इस ही के आसपास rank रहने वाला है, और ये rank आपको maintain करके चलना पड़ेगा, इस rank पर जो maximum marks आपको लाना पड़ सकता है, वो यहाँ पर mention है, 2020 के, अगर हम analysis करें तो, right, so, बिहार के बाहर के रहने वाले हैं, तो फिर आपको government medical college बेतिया मिलेगा, अगर आप बिहार के colleges में preferred करते हैं, और आपकी rank इसके आसपास आती है, then marks आपको required होगा, 617, general OBC, EWS के case में, SCST और OBCPWD के case में required होगा, 520, 500, 384 के आसपास, इसके आसपास marks आपको रखना पड़ेगा, right, guys बात करेंगे, जो state quota था, उसमें different category wise कितना required था 2020 में, और 21 में कितना रहने वाला है, क्या आप NEED 2021 की preparation कर रहे हैं, आप important updates मिस कर रहे हैं, test series आप join करना चाहते हैं, आपकी जो performance है, उसको आप compare करना चाहते हैं, all over India के students है, expert की guidance आप चाहते हैं, NEED 2021 के लिए, different study materials आपको चाहिए, या फिर exclusive videos चाहिए, NEED 2021 की preparation के लिए, आपके सारे questions का answer सिर्फ एक app में है, आपको डाउनलोड करना है, Medica Wing का app जोके available है, Google Play Store पर, डाउनलोड कीजिए, कई free contents है, कई सारी test series, free of course है, आप उसको attend कर सकते हैं, अपने आपको compare कर सकते हैं, all over India के students के साथ, कितनी rank आपके आती है, और इसके अलावा expert की guidance भी आप ले सकते हैं, cut-off से related, जितनी भी videos अवेलेबल है, Medica Wing की YouTube पर, आप उसको इस app पर, दिल्कुल free of course देख सकते हैं, आज ही डाउनलोड कीजिए, Medica Wing का app, now available in Google Play Store, और गाइस, यह है complete detail, माध्यपुरा जो college था, बिहार का, उसमें काफी सारे categories का admission हुआ था, right, सिर्फ एक category जो की general category थी 616 marks पे, इनका last admission जो हुआ था, SKMC मुझभफरपुर college में, MBBS के course में, बाकी के जो categories हैं, DQ, SC, ST, EBC जो है, वो extremely backward classes हैं, बिहार के special category है, RCG यह भी बिहार के special category है, reserve category for girls, right, इन सब के लिए, जो closing rank था, वो यहाँ पे mention है, आप देख सकते हैं, right, यह बिहार के state की closing rank है, और category closing rank, बिहार के state की यहाँ पर mention है, इस closing rank पर, जो all India ranking थी students की, वो यहाँ पर mention है, all India rank, और need marks, कितने required थे, different category के लिए, वो mention है, यहाँ पर, right, बिहार के रहने वाले हैं आप, बिहार में admission चाहते हैं, MBBS में selection चाहते हैं, right, और आप ने 2012 और की preparation कर रहे हैं, guys, minimum आपको जो score करना है, वो इस marks के आसपास करना है, जो यहाँ पर mention है, इस column में, आपकी category के हिसाब से, unreserved 616 के आसपास, BC 606 के आसपास, यानि OBC, RCG girls 600 के आसपास, और EWS 598, EBC 587, ST 487 और SC 457, right, यह इस marks के आसपास आपको score करना है, यह maximum cutoff है 2020 का, 2021 में इस से उपर cutoff नहीं जाएगा, क्योंकि 720 टॉपर्स के आये थे 2020 में, और उस basis पे जब rank decide हुआ, marks decide हुआ, students के जब rank decide हुई, उसमें यह highest cutoff है, किसी भी, अगर medical college के हम बात करेंगे, all over India की, उसके बाद भी, right, तो 2021 में अगर टॉपर्स के साथ 120 आते हैं, तो भी यह highest marks रहने वाला है, right, अगर नहीं आते हैं, तो यह marks down होगा, लेकिन अगर आप इसको prepare करके चल रहा हैं, इसके लिए आपको मेनत करनी पड़नी है, right, जदा ज़दा टेस्ट प्रैक्टिस कीजिए, medical wing के app download कीजिए, medical wing की test series है, उसको opt कर सकते हैं, आप topers की choice है, बहुत सारे positive comments है, students जिन्होंने opt किया है, उनकी और से, आप उसको भी opt कर सकते हैं, 2021 की preparation के लिए, कोई question है, कुछ पूछना चाहते हैं, आप हमें comment box में comment कर सकते हैं, या फिर video के starting में जो number show रहा था, उस पर आप हमें what's up भी कर सकते हैं, in case of any emergency, आप हमें call भी कर सकते हैं, next videos में हम लोग बात करेंगे, West Bengal और साथी साथ गुजरात और राजस्थान में, कितने मास के जुरत पड़ेगी, NEET में, ताकि admission किसी एक government, medical college में हो सके, आप बने रहे, medical in के साथ, तो दोस्तों कैसे लिए आपको हमारी वीडियो, अगर यह वीडियो आपको पसंद राता है, तो प्लीज इससे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए हमारे content को, चैनल को subscribe पर ना मत बूलिए, ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं यह 2021 को लेकिए, वो आपको non-stop मिलते रहे हैं,